बुल्ला के समर्थन के आरान कर दिया है सवाल अभी ये उठ रहा है कि क्या इसराइल को लेकर इरान और साओधी आरब की सिक्रेट डील हो गई है और इसी पर देखें ये खास रपोर्ट ये वीडियो लेबनान से आया है इसे रिकॉर्ड करने वाला इसराइल का ड्रोन है और नीचे भागते हुए लोग हिजबुला के लड़ाके है खौर से देखें ये वीडियो ये दोनों भागते हुए एक बिल्डिंग में दाखिल होते हैं ताकि इसराइल के ड्रोन इन्हें देखना ले लेकिन होता वही है जो इसराइल का ड्रोन चाता है ये उत्तरी इसराइल और दक्षनी लिबनान के बॉर्डर का इलाका होड़ा है और यहाँ पर इसराइल ने ये सर्जिकल स्ट्राइक कर दी अब ये वीडियो देखने के बार क्या हेजबॉल्ला चीफ गुस्से में होगा क्या बैनमे नेतनियाहू जश्ट मनाएंगे कौन गुस्सा होगा कौन खुश या फिर इसका उल्टा होगा क्योंकि लेपनान और इसराइल के वार्टर पर चल रहे युद्ध के बीच एक ऐसी खबर आई है जिसने इसराइल की उमीदों के बड़े परखचे उड़ा दिये है खबर ऐसी है कि हजबुलास सेंटर स्टेज पर आ गया है और अरब देशों का बॉस कहा जा रहा है लेपनान के इस मिलीशिया को जो अरब देश दुश्मन मानते हैं अचानक वो हसन नसराला के इर्द गिर्द इकठा होना चाहते हैं हसन नसराला अब अरब देशों का बॉस बनकर उभरने लगा है नसराला और हजबुला को लेकर पूरे पश्य मेशिया में एक बड़ा उलट फेर हो गया है इसकी वज़े हैं ये खबर इसराल से लेकर इरान और रूस से लेकर तुर्की की मीडिया में ये खबर चा चुकी है खबर ये है कि 20 अरब देशों के संगठन अरब लीग जिसमें सौधी अरब मिस्र और UAE जैसे देश हैं उसने हजबुला पर अपना रुख बदल दिया है अरब लीग अब हजबुला को आतंकी संगठन नहीं मान था अरब लीग के सहायत महासचेव हुस्सम जखी ने लेबनान के दोरे पर मिस्र की मीडिया को दिये इंट्रव्यू में कहा अरब लीग ने पहले हजबुला को आतंकी संगठन माना था हेजबुला से हमारी बातचीत बंद हो गई थी अब अरब लीग के सदस से मानते हैं कि हेजबुला पर ये नजर्या ठीक नहीं है अरब लीग ने 2016 में हेजबुला को टेरर ग्रुप करार दिया था लेकिन अब अरब लीग के अंदर हिस्बॉल्ला की इमेज बदल गई है इस से पहले 7 मई को अरब लीग ने सीरिया को भी वापिस अपने गुट में शामिल कर लिया था हिस्बॉल्ला और सीरिया दोनों को हमेशा इरान का पक्का समर्थन रहा है ऐसे में क्या अरब लीग के फैसले को इरान के आगे जुकना माना जाए क्योंकि हिजबुल्ला कोई देश नहीं एक मुल्क का मिलीशिया है और उसे लेकर अगर अरब देशों का जहन बदला है तो इसके पीछे क्या इरान की पावर है क्योंकि पिछले दो सालों में इरान ने सभी अरब देशों से अपने रिष्टे सुधारे है और अब इसका फायदा हिजबुल्ला को भी मिलने लगा है हिजबुल्ला की पावर का एक और वीडियो देखिए लेपडान इस्रेल बॉर्डर पर हिजबुल्ला ने इरान की दी हुई अलमास एंटी टैंक मिसाइल से हमला किया और इस मिसाइल ने सीधे जाकर इस्रेल की नेमर मख्तरबंद गाड़ी को उड़ा टाला इस तरह की टकर अभी तक कोई अरब देश इस्रेल से नहीं ले पाया है बलकि घाजा पर बंबारी को लेकर अरब देश अभी तक बैक फुट पर रहे है हलाकि अब हिजबुल्ला जिस तरह से इस्रेल पर हमले कर रहा है उसमें अरब लीग को एक अलग प्रेशर में डाल दिया है अरब लीग ने अब अपना फैसला बदल दिया है और यही वज़े है कि हिजबुल्ला के ठेकानों पर बं गिरने के बावजूर हसन नसरल्ला बहुत खुश है और अरब लीग के अक्शन से बेनमिन नीतनियाहू को बहुत बड़ा सद्मा लगा है अरब देशों के रुख ने हिजबुल्ला और इस्रेल का मूड बदल दिया है हलाकि इसमें कोई शक्त नहीं कि हसन नसरल्ला ने अभी तक इजबुल्ला के खिलाफ उत्तर में जो मूर्चा खुला हुआ है उसमें हिजबुल्ला को लगातार जटके मिले हैं बहुत कम दिन ऐसे गुजरते हैं जब लिबनान में हिजबुल्ला के किसी लड़ाके का जनाज़ा न निकली लिबनान में इस वक्त बड़े युद का खत्रा मन रहा है ये लिबनान के लोग भी जानते हैं और हिजबुल्ला के समर्थक भी इस बात को समझते हैं इसरेल पर हमास के हमले को नौ महीने होने वाले है और इसरेली सेना पर हिजबुल्ला के हमलों को भी नौ महीने होने वाले हैं साथ अक्टूबर को हमास ने इसरेल पर अटेक किया आठ अक्टूबर को हिजबुल्ला ने भी इसरेली ठीकानों पर रॉकेट दागने शुरू कर दिये थे इसरेल के रक्षा मंत्री योग एलंट ने कहा है कि हिजबुल्ला इसरेल से युद्ध की बड़ी बड़ी बातें करता है लेकिन सच ये है कि इसरेल की जवावी का रिवाई में उसे बड़ा नुकसान उठाना पड़ा है लो कל לתושבי הצפון יש דבר אחד שאני יכול לומר לכם על זה וזה שלחיזבאללה וללבנון הרבה יותר קשה זה קל לדבר מהבונקר ולעשה את הצרות बसोफोशे लिन्यान ये शमा मेल अर्बामोद वखमिशी मारूगी मरम खबली इस में कोई शक नहीं कि घाजा इसरेल और लेपनान का वार्ज जोन इस सुक्त बहुत एक्टिव है इसरेल और हिजबुल्ला लगातर एक दूसरे पर हमला कर रहे है और अब डर है कि हिजबुल्ला 2006 वाले प्लैन को दोराएगा 2006 में हुई किटनैपिंग के दोरान इसरेल और हिजबुल्ला के बीच युद भी हुआ था जिसमें दोनों तरफ बड़ा नुकसान हुआ 2006 में हिजबुल्ला और इसरेल के बीच 34 दिन तक युद चला था तब इसरेल के 121 सैनिकों को मिला कर 160 लोग मारे गए थे जबकि हिजबुल्ला के 200 लड़ाकों समेट लेबनान के 1000 लोगों की मौत होई थी ये युद संयुक्त राश्चर के दखल के बाद सीज फायर के साथ खत्म हुआ और इसरेल को लेबनान से पीछे हटना था